पकोड़े तो बना लिए चटनी और कैचप तो ही नहीं तो है ना इसका हल मेरे पास इंस्टिंट चटनी इमली को विगो दें बीज और पल्प अलग कर लिए अब जो हमारे पास इमली का पल्प है इसमें शामिल करेंगे और अब तमाम चीज़ों को मिक्स करेंगे बाउल में शिफ्ट करेंगे और देखा ना कितनी जल्दी हो गई है तैयार इंस्टिंट चटनी